दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहले खबर 23 से 30 नवंबर तक बिहार में अनलॉक नाइन, तीन दिन पहले शादी की सूचना थाने को देनी होगी, गाइडलाइन भी जारी। जी हाँ, कोरोना संक्रमण की रोकथाम को लेकर बिहार सरकार ने नया गाइडलाइन जारी किया है। शादी समारोह और श्राद्ध कार्यक्रमों में लोगों की मौजूदगी को लेकर कोई पाबंदी नहीं लगाई गई है। हालांकि विवाह समारोह के दौरान बारात में नाच गाने और डीजे की अनुमति अभी भी नहीं दी गई है। विवाह की सूचना तीन दिन पहले स्थानीय थाना को देनी होगी। 22 नवंबर को खत्म हो रहे अनलॉक आठ से पूर्व आपदा प्रबंधन समूह की बैठक के बाद नया गाइडलाइन जारी कर दिया गया है। 23 से 30 नवंबर तक अनलॉक नौ प्रभावी होगा। कोरोना से बचाव के उपाय के साथ दुकानें और प्रतिष्ठान सामान्य रूप से खुलेंगे। गाइडलाइन के तहत दुकान आदि में सभी को मास्क पहनना होगा, काउंटर पर सैनिटाइजर की व्यवस्था रखनी होगी और सोशल डिस्टेंसिंग के मानकों का पालन करना होगा। टीका ले चुके ही व्यक्तियों को काम पर रखा जा सकता है। गाइडलाइन के तहत सभी विश्वविद्यालय, कॉलेज एवं तकनीकी शिक्षण संस्थान, विद्यालय सामान्य रूप से खोले जा सकेंगे। आंगनबाड़ी केंद्र एवं छोटे बच्चों के विद्यालय में भी खोले जा सकेंगे। सभी प्रकार की परीक्षाएं मानक संचालन प्रक्रिया के अनिवार्य अनुपालन के साथ आयोजित की जा सकेगी। कोचिंग संस्थान भी सामान्य रूप से खोले जा सकते हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड ने जारी किया मैट्रिक इंटर की परीक्षा की तिथि। जी हां, बिहार बोर्ड ने मैट्रिक और इंटर परीक्षा की तिथियां जारी कर दी है। बिहार बोर्ड इंटर की परीक्षा एक फरवरी से चौदह फरवरी तक और मैट्रिक की परीक्षा सत्रह से चौबीस फरवरी तक होगी। पिछले वर्ष भी इसी तिथि से परीक्षाएं शुरू हुई थी। बिहार बोर्ड इंटर प्रायोगिक परीक्षा 10 से 20 जनवरी तक होगी। वहीं कक्षा मैट्रिक के विषयों की प्रैक्टिकल परीक्षाएं 20 से 22 जनवरी के बीच संपन्न होगी। बिहार बोर्ड मैट्रिक और इंटर दोनों परीक्षाएं दो शिफ्टों में आयोजित की जाएगी। पहली शिफ्ट की परीक्षा सुबह साढ़े नौ बजे से दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक होगी। वहीं दूसरी शिफ्ट की परीक्षा दोपहर एक बजकर पैंतालीस मिनट से शुरू होकर शाम पाँच बजे तक खत्म होगी। पेपर तीन घंटे का होगा। अगली बड़ी खबर, स्टेट रैंकिंग में तेरहवें नंबर पर बिहार, जाने किस जिला को मिला बेस्ट सिटीजन फीडबैक अवार्ड। जी हां, शनिवार को जारी स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 के स्टेट रैंकिंग में 100 से अधिक नगर निकाय वाले राज्यों में बिहार तेरहवें नंबर पर है। वहीं ऑल इंडिया जिला रैंकिंग में देश भर के छह सौ उनसठ जिलों में से गया को दो सौ नब्बेवां सुपौल को तीन सौवा, पटना को तीन सौ तेरहवा और मुजफ्फरपुर को तीन सौ इक्यानवा स्थान मिला है। वहीं स्वच्छ सर्वेक्षण के लिए घोषित कुल 121 अवार्ड में से पूर्वी क्षेत्र के एकमात्र बिहार के सुपौल ज़िले को बेस्ट सिटीजन फीडबैक का अवार्ड मिला है। सुपौल को यह अवार्ड पचास हज़ार से एक लाख आबादी वाले कैटेगरी में मिला है। ओडीएफ प्लस वाले देश के बाईस शहरों में बिहार के 24 शहर शामिल है। अगली बड़ी खबर, बीसीसीआई सचिव जय शाह का ऐलान। आईपीएल 2022 के सभी मैच भारत में ही होंगे। कोरोना के कारण 2021 में आधे मैच यूएई में खेले गए थे। जी हाँ, बीसीसीआई सचिव जय शाह ने आईपीएल के अगले सीज़न को लेकर बड़ा ऐलान किया है। प्रीमियर लीग का पंद्रहवा सीज़न भारत में खेला जाएगा। इसने आईपीएल 2021 में चेन्नई सुपर किंग्स की जीत का जश्न मनाने के लिए आयोजित द चैंपियंस कॉल कार्यक्रम में इस बात की पुष्टि की है। अगली बड़ी खबर, बिहार में गया सबसे ठंडा शहर मुजफ्फरपुर और दरभंगा में पटना से भी अधिक वायु प्रदूषण। जी हाँ, बिहार का मौसम काफ़ी तेज़ी से बदल रहा है। अरब सागर में कम दबाव का क्षेत्र बनने के कारण राज्य के आकाश में आंशिक रूप से बादल छाए हुए हैं। पटना मौसम विज्ञान केंद्र के विज्ञानी संजय कुमार का कहना है कि शनिवार के बाद प्रदेश का आकाश साफ़ होने के आसार है। मौसम में बदलाव का क्रम आगे भी जारी रहेगा। पिछले 24 घंटे में गया राज्य का सर्वाधिक ठंडा स्थान रहा। वहां का न्यूनतम तापमान 12.5 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। प्रदेश के अन्य भागों का न्यूनतम तापमान 14 से 16 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहा। राज्य में अधिकतम तापमान औसतन 28 से 30 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। इसके अलावा आपको बता दें कि मुजफ्फरपुर और दरभंगा में पटना से भी अधिक वायु प्रदूषण रिकॉर्ड किया गया। अगली बड़ी खबर, बिहार में प्रधान अध्यापक के पदों पर होगी सीधी बहाली, अड़तीस जिलों को रिक्तियों की सूची देने का आदेश। जी हाँ, प्रदेश के राज्यकृत और परियोजना कन्या उच्च माध्यमिक विद्यालयों में प्रधान अध्यापक के पदों पर सीधी बहाली होगी। इसके लिए बिहार माध्यमिक शिक्षा कार्यालय ने सभी अड़तीस जिलों से राज्यकृत एवं परियोजना कन्या उच्च माध्यमिक विद्यालयों में प्रधान अध्यापकों के पदों की रिक्तियां 31 दिसंबर तक मांगी है। रिक्तियां आने के बाद सीधी नियुक्ति के लिए बिहार लोक सेवा आयोग को सौंपी जाएगी। माध्यमिक शिक्षा निदेशक मनोज कुमार ने जिला शिक्षा पदाधिकारियों को निर्देश जारी किया है कि 31 दिसंबर तक रिक्तियां उपलब्ध कराए। रिक्तियां फॉर्मेट में मुहैया कराएँगे। उसमें प्रखंड स्तर पर विद्यालय का नाम, स्वीकृत पद, कार्यरत बल, रिक्त पद एवं प्रधानाध्यापक के रिक्तियों की तिथि का कॉलम दिए गए हैं। अगली बड़ी खबर, वित्त विभाग ने दी हरी झंडी, तिरपन हज़ार से अधिक स्टूडेंट को मिलेंगे पच्चीस हज़ार रुपये। जी हाँ, बिहार में स्नातक पास तिरपन हज़ार छह सौ छात्राओं को प्रोत्साहन राशि के लिए के एक सौ चौंतीस करोड़ रुपए के प्रस्ताव को वित्त विभाग से हरी झंडी मिल गई है। बताया जा रहा है कि जल्द ही प्रोत्साहन राशि इन छात्राओं के बैंक खाते में भेज दी जाएगी। प्रोत्साहन राशि सरकारी के साथ ही वित्त रहित मान्यता प्राप्त कॉलेजों से 2018 के बाद स्नातक पास छात्राओं को दी जाएगी। वहीं वीर कुंवर सिंह, जयप्रकाश नारायण और मगध विश्वविद्यालय की लापरवाही के कारण तीनों विश्वविद्यालय के मान्यता प्राप्त कॉलेज की छात्राओं का सत्यापन नहीं हो पाया है। बताया जा रहा है कि विभिन्न विश्वविद्यालयों से स्नातक उत्तीर्ण लगभग सवा दो लाख छात्राओं ने प्रोत्साहन राशि के लिए ऑनलाइन आवेदन किया है। पिछले महीने चौदह हजार चार सौ छात्राओं को लगभग पैंतीस करोड़ रुपए दिए गए थे। इसके पहले भी ग्यारह हजार से अधिक छात्राओं को राशि दी जा चुकी है। अब भी लगभग दो लाख छात्राओं को प्रोत्साहन राशि देना बाकी है। अगली बड़ी खबर, तेईस नवंबर को फिर पटना आएँगे लालू, कोर्ट में सशरीर पेशी है जरूरी, आने से आरजेडी की जाति जनगणना की लड़ाई भी होगी मजबूत। जी हाँ, राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव एक बार फिर पटना आ सकते हैं। उनकी पार्टी के वरिष्ठ नेता बताते हैं कि इसकी पूरी संभावना है। दरअसल पटना की विशेष सीबीआई कोर्ट ने चारा घोटाले के बांका ट्रेजेडी मामले में लालू प्रसाद समेत सभी अभियुक्तों को 23 नवंबर को सशरीर हाजिरी होने का आदेश दिया था। इससे पहले लालू प्रसाद उपचुनाव में पटना आए थे और कुशेश्वर स्थान सहित तारापुर की चुनावी सभा में भाषण देने पर मंच पर भी पहुंचे थे, लेकिन दोनों सीटों पर हार का परिणाम आने के दूसरे दिन ही उनकी तबीयत खराब हो गई और वापस दिल्ली लौट गए। आपको बता दें कि 29 नवंबर से बिहार विधानमंडल का शीतकालीन सत्र भी शुरू होने वाला है। लालू प्रसाद आएंगे तो वे जाति जनगणना की लड़ाई को आगे बढ़ाने की रणनीति पर भी काम करेंगे। अगली बड़ी खबर, ट्रेनिंग कर चुके एएनएम अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी, मंत्री ने की यह घोषणा। जी हाँ, आठ माह में राज्य के सरकारी अस्पतालों में बीस हजार एएनएम की बहाली होगी, इसकी प्रक्रिया चल रही है। डॉक्टरों की भी भर्ती प्रक्रिया चल रही है। सरकारी अस्पतालों की चिकित्सक सेवाओं को आधुनिक और बेहतर बनाने का काम तेजी से हो रहा है। ये बातें सूबे के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे बाग भुवनेश्वरी चौक के पास स्थित पवन अस्पताल ट्रामा सेंटर का उद्घाटन करते हुए कही। उन्होंने कहा कि निजी अस्पतालों को भी सरकार बढ़ावा दे रही है ताकि स्वास्थ्य सेवाएं सहज रूप में जरूरतमंदों को हर जगह मिल सके। बड़ी खबर, स्नातक में नामांकन के लिए 22 नवंबर से शुरू होगी प्रक्रिया। 911 सीटों पर स्पॉट राउंड के तहत पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी में एडमिशन। जी हां, पटना यूनिवर्सिटी ने स्नातक सत्र 2021-24 प्रथम वर्ष की नामांकन प्रक्रिया अपने अंतिम पड़ाव पर है। अब सभी कॉलेज में 911 बची सीटों पर नामांकन के लिए स्पॉट राउंड की काउंसलिंग 22 नवंबर से शुरू की जाएगी। 671 सीटें पहले से पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी के विभिन्न कॉलेजों में बची हुई थी। नामांकन प्रक्रिया के अंतिम चरण के पहले शिक्षा विभाग ने साइंस कॉलेज के लिए 60 सीटें और पटना कॉलेज के लिए 180 सीटें बढ़ा दी है। इन बड़ी सीटों पर भी नामांकन स्पॉट राउंड के तहत होगा। बढ़ी हुई सीटों पर एडमिशन भी स्पॉट राउंड काउंसलिंग में लिए जाने का निर्णय लिया गया है।
बची हुई सभी सीटों और दो कॉलेजों में बढ़ाई गई सीटों की सीट मैट्रिक्स पटना यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर उपलब्ध करा दी गई है। अगली बड़ी खबर, बीपीएससी सिविल सेवा में दोगुना हुई छात्राओं की संख्या, सड़सठवीं में आवेदन छह लाख के पार। जी हाँ, बिहार में महिलाओं को मिलने वाला पैंतीस फ़ीसदी आरक्षण, सिविल सेवा पीटी व मुख्य परीक्षा पास करने वाले अभ्यर्थियों को सरकार की ओर से मिलने वाले प्रोत्साहन राशि के साथ ही यूपीएससी टॉपर शुभम के क्रेज का सीधा असर दिख रहा है। बिहार लोक सेवा आयोग की सड़सठवीं परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन का समय शुक्रवार की रात बारह बजे खत्म हो गया। छह लाख दो हजार दो सौ इक्कीस विद्यार्थियों ने ऑनलाइन आवेदन किया है। आयोग के सचिव केशव रंजन ने बताया कि सड़सठवीं पीटी परीक्षा में अब तक सबसे ज्यादा छह लाख दो हजार से अधिक आवेदन आए हैं। इसमें से एक लाख बिरासी हजार पाँच सौ पैंतालीस महिला अभ्यर्थी शामिल है। पहली बार इतनी संख्या में आवेदन आयोग को मिले हैं। छप्पनवीं से उनसठवीं संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा में सड़सठवीं प्रारंभिक परीक्षा के आंकड़े पर ध्यान दे तो यह अब तक का सबसे अधिक आवेदन है। बड़ी खबर, बिहार में डेंगू का डंग, पटना के निजी अस्पतालों में रोज पहुंच रहे हैं 100 से 125 मरीज, बच्चों से लेकर बुजुर्ग तक हो रहे शिकार।
जी
पटना में डेंगू महामारी का रूप लेने लगा है। पटना सिटी से लेकर दानापुर, फुलवार शरीफ, दीघा और जक्कनपुर, खेमनीचक में डेंगू का प्रकोप ज्यादा है। बांकीपुर अंचल का तो कोई भी हिस्सा इसके प्रकोप से अछूता नहीं बचा है। राजधानी के कंकड़बाग, पटना सिटी, राजेंद्र नगर, दीघा, इंद्रपुरी, पुनाईचक, राजेंद्र नगर, महेंद्रू, भिखना पहाड़ी, जीएम रोड, नया टोला, कदम कुआ, Chitragupta Nagar, Bhagwat Nagar, transport Nagar, Saristabad, Bahadurpur, housing colony, Bhootnath road, Ramnagari, Shastri Nagar, Patel Nagar, Raja Bazar, Buddha colony समेत तीन दर्जन से अधिक मोहल्लों में डेंगू का प्रकोप फैला हुआ है। यहाँ के कई घरों में परिवार के कई सदस्य डेंगू संक्रमित पाए जा रहे हैं।
है।
सरकारी आंकड़े के अनुसार पटना में कुल संक्रमितों की संख्या दो सौ पचासी हो चुकी है। वहीं अगर सरकारी निजी अस्पतालों व चिकित्सकों के क्लिनिकों में देखो तो यहाँ प्रतिदिन औसतन 100 से 125 डेंगू संक्रमित मरीज पहुंच रहे हैं। अगली बड़ी खबर, चिराग पासवान नए गठबंधन की तैयारी में पुराने साथी को छोड़कर नए के साथ लड़ेंगे 24 सीटों पर होने वाले एमएलसी चुनाव। जी हां, बिहार के राजनीतिक गलियारे में एक बड़ा उलटफेर होने वाला है। चिराग पासवान की पार्टी अपने पुराने गठबंधन को बाय बाय करने वाले है। लोक जनशक्ति पार्टी अब नए राजनीतिक समीकरण बनाने जा रही है। अब यह बात पुख्ता हो गई है कि चिराग पासवान की पार्टी राज्य के अंदर नया गठबंधन बनाने की तैयारी में है। पार्टी के पार्लियामेंट्री बोर्ड के सभी सदस्यों ने भी शनिवार को इस पर अपनी हामी भर दी है। दरअसल बिहार विधान परिषद के लिए 24 सीटों पर एमएलसी का चुनाव होना है। इसी चुनाव मैदान में लोजपा भी अपने उम्मीदवार उतारने वाले हैं, मगर इस चुनाव में चिराग की पार्टी अकेले नहीं लड़ेगी। वह किसी राजनीतिक दल के साथ गठबंधन करने के बाद ही अपने उम्मीदवारों को मैदान में उतारेगी। इस बात पर पार्टी के अंदर आम सहमति बन गई है।
खबर, आपकी शादी ब्याह की हर गतिविधि को कैमरे में कैद कराएगी बिहार सरकार, शराबबंदी के नाम पर लोगों की प्राइवेसी खत्म। जी हाँ, पटना में अगर आपने किसी मैरिज या बैंक्वेट हॉल में शादी ब्याह से लेकर कोई दूसरा पारिवारिक कार्यक्रम किया तो सरकार आपके निजी कार्यक्रम की हर गतिविधि को कैमरे में कैद कराएगी। थाने की पुलिस ही नहीं बल्कि एसडीओ और डीएसपी भी आपके निजी कार्यक्रम में आकर चेक करेंगे। शराबबंदी के नाम पर नीतीश सरकार ने अब यह नया फरमान जारी किया है। पटना के प्रमंडलीय आयुक्त ने कल सरकार की ओर से यह आदेश जारी किया है। इस आदेश का पालन करने में जो पुलिस अधिकारी चूकेंगे उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। आपको बता दें कि सरकार की तरफ से जो आदेश जारी किया गया है उसमें पटना ही नहीं बल्कि इस प्रमंडल के तहत आने वाले सभी बैंक्वेट हॉल और मैरिज हॉल को अपने कैंपस में चारों ओर सीसीटीवी कैमरे लगाने होंगे। उन्हें पर्याप्त कैमरे लगाने होंगे जिससे शादी ब्याह या दूसरे पारिवारिक कार्यक्रम के हरकत की निगरानी हो सके। ऐसा इसलिए क्योंकि जरूरत पड़ने पर पुलिस सीसीटीवी फुटेज को खंगाल सके। और अंत की बड़ी खबर, धोनी ने बता दिया कब खेलेंगे अपना आखिरी मैच। माही ने कहा आईपीएल 2022 में खेलने को लेकर कुछ सोचा नहीं, अभी काफी वक्त है। जी हाँ, चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी का आईपीएल 2022 सीजन को लेकर बड़ा बयान सामने आया है। चेन्नई सुपर किंग्स की जीत का जश्न मनाने के लिए आयोजित द चैंपियंस कॉल कार्यक्रम में संन्यास के सवाल पर उन्होंने कहा, मैं इसके बारे में अभी सोच रहा हूं, अभी हम नवंबर में हैं, आईपीएल 2022 अप्रैल में होगा। उन्होंने आगे कहा, मैंने हमेशा अपने क्रिकेट के लिए योजना बनाई है। मैंने अपना आखिरी घरेलू मैच और आखिरी वनडे दोनों रांची में खेला था। उम्मीद है कि मेरा आखिरी टी ट्वेंटी मैच चेन्नई में होगा, चाहे वह अगले साल हो या आने वाले पाँच सालों में। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आपके अनुसार अनलॉक नौ में डीजे बजाने और बारात में नाच गाने पर अनुमति देनी चाहिए या नहीं। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।